ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। शंकर जिनका नाम है, कैलाश जिनका धाम है। शंकर जिनका नाम है, कैलाश जिनका धाम है। ऐसे भोले बाबा को मेरा बार बार प्रणाम है। ऐसे भोले बाबा को मेरा बार बार प्रणाम है। शंकर जिनका नाम है, कैलाश जिनका धाम है। ऐसे भोले बाबा को मेरा बार बार प्रणाम है। ऐसे डमरू वाले को मेरा बार बार प्रणाम है। बोल शंकर भगवान की जय। ओम। सभी का एक बार फिर हार्दिक स्वागत श्रोतागणों का और शिव पुराण हमारा महात्म्य जो चल रहा है, वाचन कथा जो चल रही है, उसमें रूद्र संहिता हमारी चल रही है, द्वितीय खंड माँ सती का सती खंड जिसको भी बोलते हैं हम द्वितीय खंड को, वह हमारा चल रहा है। और द्वितीय खंड में आज जो हम सेवन करेंगे, संध्या की तपस्या, उसके द्वारा भगवान शिव की स्तुति तथा उससे संतुष्ट हुए शिव का उसे अभिष्ट वर दे मेधातिथि के यज्ञ में भेजना। बोल शंकर भगवान की जय, बोल भक्त वत्सल महादेव की जय, बोल भक्त वत्सला माँ पार्वती माता की जय। ब्रह्मा जी उवाचा, ब्रह्मा जी कहते हैं, मेरे पुत्रों में श्रेष्ठ महाप्रज्ञ नारद तपस्या के नियम का उपदेश दे। जब वशिष्ठ जी अपने घर चले गए, तब तप के उस विधान को समझकर संध्या मन ही मन बहुत प्रसन्न हुई। फिर तो वह सानंद मन से तपस्विनी के योग्य वेश बनाकर बृहल्लोहित सरोवर के तट पर ही तपस्या करने लगी। वशिष्ठ जी ने तपस्या के लिए जिस मंत्र को साधन बताया था, उसी से उत्तम भक्ति भाव के साथ वह भगवान शंकर की आराधना करने लगी। उसने भगवान शिव में अपने चित्त को लगा दिया और एकाग्र मन से वह बड़ी भारी तपस्या करने लगी। उस तपस्या में लगे हुए उसके चार युग व्यतीत हो गए। तब भगवान शिव उसकी तपस्या से संतुष्ट हुए और बड़े प्रसन्न हुए तथा बाहर, भीतर और आकाश में अपने स्वरूप का दर्शन कराकर जिस रूप का वह चिंतन करती थी, उसी रूप से उसकी आँखों के सामने प्रकट हो गए।
उसने मन से जिनका चिंतन किया था, उन्हीं प्रभु शंकर को अपने सामने खड़ा हुआ देखकर वह अत्यंत आनंद में निमग्न हो गई। भगवान का मुखारविंद बड़ा प्रसन्न दिखाई देता था। उनके स्वरूप से शांति बरस रही थी। वह सहसा भयभीत हो सोचने लगी कि मैं भगवान हर से क्या कहूँ, किस तरह की उनसे उनकी स्तुति करूँ। इसी चिंता में पड़कर उसने अपने दोनों नेत्र बंद कर लिए। नेत्र बंद कर लेने पर भगवान शिव उसके हृदय में प्रवेश करके, उसके हृदय में प्रवेश करके उसे दिव्य ज्ञान दिया, दिव्य वाणी और दिव्य दृष्टि प्रदान की। जब उसे दिव्य ज्ञान, दिव्य दृष्टि और दिव्य वाणी प्राप्त हो गई, तब वह कठिनाइयों से ज्ञात होने वाली जगदीश्वर शिव को प्रत्यक्ष देखकर उनकी स्तुति करने लगी। संध्या बोली, जो निराकार और परम ज्ञान गम्य है, जो न स्थूल है, न सूक्ष्म है, न उच्च ही है, जिनके स्वरूप का योगी जन अपने हृदय के भीतर चिंतन करते हैं, उन्हीं लोक सृष्टा आप भगवान शिव को नमस्कार है, जिन्हें शर्व कहते हैं, जो शांत स्वरूप, निर्मल, निर्विकार और ज्ञान गम्य है, जो अपने ही प्रकाश में स्थित हो प्रकाशित होते हैं, जिनमें विकार का अत्यंत अभाव है, जो आकाश मार्ग की भांति निर्गुण निराकार बताए गए हैं तथा जिनका रूप अंधकार अंधकार मार्ग से सर्वथा परे है, उन नित्य प्रसन्न प्रसन्न आप भगवान शिव को मैं प्रणाम। एक रूप द्वितीय, जिनका एक रूप अद्वितीय शुद्ध बिना माया के प्रकाशमान सच्चिदानंदमय सहज निर्विकार नित्यानंदमय सत्य ऐश्वर्य से युक्त प्रसन्न मुख प्रसन्न तथा लक्ष्मी को देने वाला है, जिन आप भगवान शिव को नमस्कार है, जिनके स्वरूप की ज्ञान ज्ञान रूप से ही उद्भावना की जा सकती है, जो इस जगत में सर्वथा भिन्न है एवं सत्व प्रधान ध्यान के योग्य आत्मस्वरूप सारभूत सबको पार लगाने वाले तथा पवित्र वस्तुओं में भी पवित्र हैं, उन आप महेश्वर को मेरा नमस्कार है। आपका जो स्वरूप शुद्ध मनोहर रत्नमय आभूषणों से युक्त स्वच्छ कर्पूर गौर के समान वर्ण है, जिसने अपने हाथों में वर, अभय, शूल और मुंड धारण कर रखा है, उस दिव्य चिन्मय सगुण निराकार विग्रह से सुशोभित आप योग मुक्त योग युक्त भगवान शिव को नमस्कार है।
आकाश, पृथ्वी, दिशाएँ, जल तथा तेज तथा काल, ये जिनके रूप हैं, उन आप परमेश्वर को नमस्कार है। कहते हैं संध्या उवाच निराकारम ज्ञानगम्यम परमं यन्नैव स्थूलम नापि सूक्ष्मं न चोच्चम अंता अश्चिन्त्यम योगिभिस्तस्य रूपं तस्मै तुभ्यं लोक लोककत्रै नमोऽस्तु ते। सर्वं शान्तं निर्मलं निर्विकारं ज्ञानगम्यं स्वप्रकाशे अविकारं खाद्यप्रख्यं धवान्तमार्गात् पर इस्ताद रूपं यस्य त्वमा त्वमां नमामि प्रसन्नम् एकं शुद्धं दीप्यमानं विनाजां चिदानन्दं सहजं चाविकारी नित्यानंद सत्यभूति प्रसन्नं यस्य श्रीदं रूपम् अस्मै नमस्ते। विद्याकारो विद्याकारोद्भवानीयं प्रभिन्नं सत्व सत्वच्छन्दं ध्येयमात्म स्वरूपं सारं पारं पावनानां पवित्रं तस्मै रूपं यस्य चैवं नमस्ते। यथ्वाकारं शुद्धरूपं मनोज्ञं रत्नाकल्पं स्वच्छकर्पूरगौरम् इष्टाभीतिशूलमुण्डे दधानं हस्तैर्नमो योगयुक्ताय तुभ्यं गगनं भू भूर्दिदिश्च अश्चैव सलिलं ज्योतिरेव च पुनः कालश्च रूपाणि तस्य तुभ्यं नमो अस्तु ते। कहते हैं कि प्रधान प्रकृति और पुरुष जिनके शरीर से प्रकट हुए हैं, अर्थात वे दोनों जिनके शरीर हैं, इसलिए जिनका यथार्थ रूप अव्यक्त बुद्धि आदि से परे है, उन भगवान शंकर को बारंबार नमस्कार है, जो ब्रह्मा होकर जगत की सृष्टि करते हैं, विष्णु होकर जगत का पालन करते हैं और रुद्र होकर इस सृष्टि का संहार करते हैं। उन्हीं आप भगवान सदाशिव को बारंबार नमस्कार है, जो कारणों के भी कारण है। दिव्य अमृत रूपी ज्ञान तथा अणिमा आदि ऐश्वर्य प्रदान करने वाले हैं, समस्त लोकांतरों का वैभव देने वाले हैं, स्वयं प्रकाश रूप हैं तथा प्रकृति से भी परे हैं। उन परमेश्वर भगवान शिव को नमस्कार है। नमस्कार है। यह जगत जिनसे भिन्न नहीं कहा जाता, जिनके चरणों से पृथ्वी तथा अन्य अन्य अंगों से संपूर्ण दिशाएँ, सूर्य, चंद्रमा, कामदेव, अन्य देवता प्रकट हुए हैं और जिनकी नाभि से अंतरिक्ष का आविर्भाव हुआ है, उन्हीं आप भगवान शंभु को मेरा नमस्कार है। हे प्रभु, आप ही समस्त उत्कृष्ट परमात्मा हैं।
आप ही नाना प्रकार की विद्याएँ हैं और आप ही हर संहार करता है। आप ही सद्बुद्धि तथा परब्रह्म है। आप सदा विचार में तत्पर रहते हैं, जिनका न आदि है, न मध्य है, न अंत ही है। जिस, जिनसे सारा जगत उत्पन्न हुआ है तथा मन और वाणी के विषय में विषय नहीं है, उन महादेव जी की स्तुति मैं कैसे कर सकूँगी? वो कहते हैं, प्रधान रूपो तस्, प्रधान रूपो यस्य कात्य, कायत्वेन निर, विनिर्गतो, तस्मात् दव्ये व्यक्त रूपाय शंकराय नमो नमः। यो ब्रह्मे कुरुते सृष्टिं, यो विष्णे कुरुते स्थितिं, संहर, संहरिष्यति यो रुद्रयस्तस्मै तुभ्यं नमो नमः। नमो नमः कारण, कारणाय दिव्यामृत ज्ञान विभूतिदाय समस्त लोकांतर्भूतिदाय प्रकाश रूपाय परात्पराय यस्यापरं न जगत् जगदुच्यते पदात् अक्षतिर्दिशः सूर्य इंदुर्मनोजः बहिर्मुखा नाभि नाभितश्चान्तरिक्षं तस्मै तुभ्यं शाम्भवे मे नमोऽस्तु ते। त्वं परः परमात्मा च त्वं विद्या विविधा हरः सद्ब्रह्म च परं ब्रह्म विचार विचारण परायण। यस्य ना नारदिन मध्यं च ना नान्तमस्ति जगद्यत्यत। कथं स्तोष्यामि तं देवं वामंगमन सगोचरम। वह कहते हैं कि ब्रह्मा आदि देवता तस्य तपस्या तथा उन धनी मुनि भी जिनके रूपों का वर्णन नहीं कर सकते, जितना भी जो रूपों का वर्णन है उनका नहीं किया जा सकता, उनको किसी भी एक व्यक्तित्व में, एक आकार में नहीं पिरोया जा सकता, जो कि साकार भी हैं, निर्विकार भी हैं, उन परम पिता परमेश्वर का वर्णन इस स्तवन में कैसे कर सकती हूँ? संध्या कहती हैं कहते हैं, प्रभु आप निर्गुण हैं, मैं मूढ़ स्त्री हूँ, आपके गुणों को कैसे जान सकती हूँ? आपका रूप तो ऐसा है जैसे इंद्रदेव, संपूर्ण देवता देवता और असुर भी नहीं जानते। महेश्वर आपको नमस्कार है, हे तपोमय आपको नमस्कार है, हे देवेश्वर शंभो आपको नमस्कार है, मुझ पर प्रसन्न होइए, आपका, आपको बारंबार मेरा नमस्कार है। कहते हैं, यस्य ब्रह्मादयो देवा मुनियश्च तपोधनः न विप्रणवन्ति रूपाणि वर्णनीये कथं स मे। स्त्रिया मया ते हि, मया ते किं ज्ञेया निर्गुणस्य गुणा प्रभो नैव जानन्ति यद्रूपं सेन्द्रा अपि सुरासुरा। नमस्तुभ्यं महेशान नमस्तुभ्यं तपोमय प्रसीद शंभो देवेश भूयो भूयो नमोऽस्तु ते। वो कहते हैं कि हे प्रभु, ब्रह्मा जी कहते हैं, नारद संध्या का यह स्तुतिपूर्ण वचन सुनकर उनके द्वारा भली भांति प्रशंसित हुए भक्त वत्सल परमेश्वर शंकर बहुत प्रसन्न हुए। उनका उसका शरीर वल्कल और मृग चर्म से ढका हुआ था। मस्तक पर पवित्र जटाजूट शोभा पा रहे थे। उस समय पाले के मारे कमल के समान उनके कुमलाए हुए मुँह देखकर भगवान हर दया से द्रवित हो गए और इस प्रकार बोले, महेश्वर ने कहा, भगवान शिव कहते हैं, भद्रे, मैं तुम्हारी इस उत्तम तपस्या से बहुत प्रसन्न हूँ। शुद्ध शुद्ध बुद्धि वाली तुम्हारे इस स्तवन से भी मुझे बहुत संतोष प्राप्त हुआ है। अतः इस समय इच्छा के अनुसार कोई वर मांग लो। इस वर से तुम्हें जो प्रयोजन हो, जो मन में हो, मैं यहाँ अवश्य पूर्ण करूँगा। तुम्हारा कल्याण हो, मैं तुम्हारे व्रत नियम से बहुत प्रसन्न हूँ। प्रसन्न चित्त महेश्वर का यह वचन सुनकर अत्यंत हर्ष से भरी हुई संध्या उन्हें बारंबार प्रणाम करने लगी। बोली, महेश्वर, यदि आप मुझसे प्रसन्नता पूर्वक वर देना चाहते हैं, यदि मैं वर पाने के योग्य हूँ, यदि पाप से शुद्ध हो गई हूँ तो देव, यदि इस समय आप मेरी तपस्या से प्रसन्न हैं तो मेरा मांगा हुआ यह पहला वर सफल करें। देवेश्वर, इस आकाश पृथ्वी आदि किसी भी स्थान में जो प्राणी हैं, वे सबके सब जन्म लेते ही काम भाव से युक्त न हो जाएँ। नाथ, मेरी सकाम दृष्टि कहीं ना पड़े। मेरे पति, मेरे जो पति हों, वे भी अत्यंत सुहृद हों। पति के अतिरिक्त जो भी पुरुष मुझे सकाम भाव से देखे, उसके पुरुषत्व का नाश हो जाए, वह तत्काल नपुंसक हो जाए। निष्पाप संध्या का यह वचन सुनकर प्रसन्न हुए भक्त वत्सल शंकर भगवान ने कहा, देवी संध्या सुनो, भद्रे, तुमने जो जो वर मांगा है, मैंने सब तुम्हारी तपस्या से संतुष्ट होके दे दिया है। प्राणियों के जीवन में मुख्यतः चार अवस्थाएँ होती हैं। पहली शैशव अवस्था, दूसरी कौमारा अवस्था, तीसरी यौवना अवस्था और चौथी वृद्धा अवस्था। तीसरी अवस्था प्राप्त होने पर देहधारी जीव काम भाव से युक्त होंगे। कहीं कहीं दूसरी अवस्था के अंतिम भाग में ही प्राणी सकाम हो जाएँगे। तुम्हारी तपस्या के प्रभाव से मैंने जगत में सकाम के उदय की यह मर्यादा स्थापित कर दी है, जिससे देहधारी जीव जन्म लेते ही कामासक्त न हो हो जाएँ। तुम भी इस लोक में वैसे दिव्य सती भाव को प्राप्त करो, जैसा तीन लोकों में दूसरी किसी स्त्री के लिए संभव नहीं हो पा, होगा। पाणी ग्रहण करने वाले पति के सिवा जो कोई भी पुरुष सब काम होकर तुम्हारी ओर देखेगा, वह तत्काल नपुंसक होकर दुर्बलता को प्राप्त हो जाएगा। तुम्हारे पति महान तपस्वी और दिव्य रूप से संपन्न एक भाग, एक महाभाग महर्षि होंगे, जो तुम्हारे साथ सात कल्पों तक जीवित रहेंगे। तुमने मुझसे जो वर मांगे थे, वे सब मैंने पूर्ण कर कह दिए हैं। अब मैं तुमसे दूसरी बात कहूँगा जो पूर्व जन्म से संबंध रखती है। तुमने पहले भी यही प्रतिज्ञा कर रखी है, मैं अग्नि में अपने शरीर को त्याग दूँगी। उस प्रतिज्ञा को सफल करने के लिए मैंने तुम्हें एक उपाय बताता हूँ, उसे निसंदेह करो। मुनिवर मेधातिथि मुनिवर मेधातिथि का एक यज्ञ चल रहा है, जो बारह वर्षों तक चालू रहने वाला है। उसमें अग्नि पूर्णतः प्रज्वलित है, तुम बिना विलंब किए उस अग्नि में अपने शरीर का उत्सर्ग कर दो। इस पर्वत की उपत्यकाम चंद्रभागा नदी के तट पर तपसाश्रम में मुनिवर मेधातिथि महायज्ञ का अनुष्ठान करते हैं। तुम स्वच्छंदता पूर्वक वहाँ जाओ, मुनि तुम्हें वहाँ देख नहीं सकेंगे। मेरी कृपा से तुम मुनि की अग्नि से प्रकट हुई पुत्री होगी। तुम्हारे मन में किसी स्वामी को प्राप्त करने की इच्छा हो, उसे हृदय में धारण करके उसी उसी का चिंतन करते हुए तुम अपने शरीर को उस यज्ञ में अग्नि में होम दो। संदेह, जब तुम इस इस पर्वत पर चार युगों तक के लिए कठोर तपस्या कर रही थी, उन्हीं दिनों तक चतुर्युगी का सत्य युग बीत जाने पर त्रेता के प्रथम भाग में प्रजापति दक्ष के बहुत से कन्याएँ हुई। उन्होंने अपनी उन सुशीला कन्याओं का यथा योग्य वरों के साथ विवाह कर दिया। उनमें सत्ताईस कन्याओं का विवाह उन्होंने चंद्रमा के साथ किया। चंद्रमा के अन्य सब पत्नियों को छोड़कर केवल रोहिणी से प्रेम करने लगे। प्रेम इसके कारण क्रोध से भरे हुए भरे हुए दक्ष ने जब चंद्रमा को शाप दिया, तब समस्त देवता तुम्हारे पास आए। परंतु संदेह तुम्हारा मन तो मुझमें लगा हुआ था, अतः तुमने ब्रह्मा जी के साथ आए हुए देवताओं पर दृष्टिपात ही नहीं किया। तब ब्रह्मा जी ने आकाश की ओर देखकर और चंद्रमा पुनः अपने स्वरूप को प्राप्त करे, यह उद्देश्य मन में रखकर उन्हें शाप से छुड़ाने के लिए एक नदी की सृष्टि की, जो चंद्र या चंद्रभागा नदी के नाम से विख्यात हुई। चंद्रभागा के प्रादुर्भाव काल में ही महर्षि मेधातिथि यहाँ उपस्थित हुए। तपस्या के द्वारा उनकी समानता करने वाला न तो कोई हुआ है, न ही कोई होगा। उन महर्षि ने महान विधि विधान के साथ दीर्घ काल तक चलने वाले ज्योतिष्टोम नामक यज्ञ का आरंभ किया। उसमें अग्निदेव पूर्ण रूप से प्रज्वलित हो रहे हैं। उसी आग में तुम अपने शरीर को डाल दो और परम पवित्र हो जाओ। ऐसा करने से तुम्हारी करने से इस समय तुम्हारी सारी प्रतिज्ञा पूर्ण हो जाएगी। इस प्रकार देव संध्या को उसके हित का उपदेश देकर देवेश्वर भगवान शिव वहीं से अंतर ध्यान हो गए। इति श्री रेवाखंडे शिव महात्मय शिव पुराण महात्मय नाम रुद्र संहिता द्वितीय सतीखंड षष्ठमो अध्याय संपूर्ण। बोल शंकर भगवान की जय, बोल माँ पार्वती माता की जय, शिव परिवार की जय, सकल हितकारी की जय, बांके बिहारी की जय।